प्रदेश अत्यक्ष प्रितम सिंग्ध ने प्रेस वार्ता की, जिसमें उन्होंने विविन मुद्धों को लेकर केंद्र और राज की मीज़िवी सरकार को घेरा। प्रितम सिंग ने सबसे पहले राज की कानूर विवस्ता का मुद्दा उठाया जिसमें उन्होंने कहा कि त्रविंद सरकार के राज में अपराधी बेखौफ हैं आए दिन कई घटनाई घटित होती रहती हैं इस जोरान प्रितम सिंग तेहरी जिले में दरित चितेंद दास की पीट-पीट कर हत्या होने के मामले पर भी सरकार को गिरते वे रज़राएं वही किसानों को लिगर प्रितम सिंग ने कहा कि सरकार किसानों के आई को दो गुना करने की बात कहती हैं लेकिन गर्ना किसानों का पकाया भुकतान अब तक नहीं किया गया गया गेव को समर्थन म प्रदेश के अंदर जो पानी प्रज़ता है वो बूरी तरीके से भस्त है सरकार का आनूम व्यवस्ता पर कोई नियंत्रण नहीं है और इसकी बानगी नैनबाग के अंदर पसाड गाउं में जितंगर तास जी की जिस तरीके से निर्मं पिटाई के बाद उनकी मौत हो गई और उनकी मौत के बाद सरकार की आज तक नीद नहीं है संबाट 365 के लिए, देरा दून से कोड़ी के लिपोग।